हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम बात करेंगे एक ऐसे कंपनी के बारे में जिसके पास है वेरियस टाइप के प्रोडक्ट और सर्विसेज जो ये कंपनी अपने क्लाइंट को प्रोवाइड कर कर निवेशक को मल्टीबैगर रिटर्न कमा कर दे रही है। एंड कंपनी का जो शेयर का प्राइस है वो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर 133 रुपीज़ पर अवेलेबल है। एंड सबसे बड़ी बात यह है कि कंपनी को हज़ारों करोड़ों के मेगा ऑर्डर यहाँ पर लगातार अचीव यहाँ पर एक कंपनी के लिए होते हुए दिखाई दे रहे हैं, यानी कि इनको ऑर्डर मिल रहे हैं। और ऐसी बात नहीं कि कंपनी को अभी फ़िलहाल ऑर्डर मिले हैं, ऑलरेडी कंपनी बहुत से ऑर्डर पर काम भी कर रही है। यानी कंपनी का जो बिजनेस है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है और ऐसे बढ़ते हुए बिजनेस के अंदर हमें इंक्लूड होने की कोशिश करनी चाहिए। देखिए, जो चर्चा में रहेंगे वो उतना ही यहाँ पर आपको बेनिफिट देने की क्षमता रखते हैं। जो कंपनीज के अंदर हमें लगातार कोई ना कोई अपडेट और कंपनी का परफॉर्मेंस, उनके रिजल्ट, और मैं एक बहुत बड़ी बात बताना चाहूँगा, जिस कंपनी के बारे में बात कर रहा हूँ आपको ऐसा लगेगा सर सिर्फ थर्टी वन हंड्रेड थर्टी थ्री का शेयर है तो बहुत कर्जा वगैरह होगा। एक रुपए का कर्जा नहीं है, लॉन्ग टर्म डेप्ट नहीं है, ना शॉर्ट टर्म है, कोई भी यहाँ पर कर्जे का इशू नहीं है इनके पास। और सबसे बड़ी बात क्या है तो आठ हज़ार करोड़ का कैश इस कंपनी के पास अवेलेबल है। यानी बहुत सी चीज़ें आप यहाँ पर देखने के बाद शॉक हो जाएंगे, इतना बेनिफिशियल इसका बिजनेस है। और कंपनी ने ऑलरेडी निवेशक को मल्टी बैगर रिटर्न कमा कर भी दिए हैं, तो ऐसे कंपनीज पर हमें नज़र रखना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे, मेरे एफर्ट पसंद आए तो Kamai Ka Adda इस यूट्यूब चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना और कमेंट में बताना कोई कंपनी से रिलेटेड यहाँ पर डिटेल डिस्कस करना हो या आप यहाँ पर किसी कंपनी से रिलेटेड कोई वीडियो चाहते हो तो। यहाँ पर मैं आपको कंपनी के बिजनेस के थोड़े हाईलाइट पॉइंट बताता हूँ। अभी बिजनेस क्या-क्या है। डिफेंस सेक्टर की बात करें, aviation system, defence communication product, land based radar, naval system, electronic warfare system, ये यहाँ पर आप पढ़ सकते हो जो मैं आपको बता रहा हूँ। और इलेक्ट्रो ऑप्टिक्स, ऐसे वेरियस टाइप के टैंक से रिलेटेड फाइटिंग व्हीकल या इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम्स होते हैं, weapon system, C four I system, shelter mast, ऐसे बैटरीज वगैरह, कंपोनेंट, डिवाइस, साइबर सिक्योरिटी, यहाँ पर e mobility, railway, e government system, ऐसे अनगिनत कंपनी के पास बिजनेसेस है। ये company electronic manufacturing services provide करती है, एक्सपोर्ट करती है प्रोडक्ट को, और यहाँ पर आप देखेंगे सॉफ्टवेयर सर्विस अल्सो ये प्रोवाइड करते हैं। ऐसा नहीं कि सिर्फ कोई एक दो चीज़ों के अंदर ये कंपनी काम कर रही है, इसका बिजनेस काफ़ी इंटरेस्टिंग है और मैं अभी उसके बारे में ही आपको पूरे डिटेल्स बताना स्टार्ट करता हूँ। हम जिस कंपनी से रिलेटेड बात करें दोस्तों, उसका नाम है B E L means Bharat electronic limited, जो कंपनी है पी एस यू, और यहाँ पर इसके पास जो बिजनेस है वो काफ़ी वैल्यूबल है। जो यहाँ पर इसके अंदर की क्वालिटी है वो मैं आपको पहले बताना चाहूँगा। ये कंपनी अपने टर्नओवर का सेवन परसेंट, कितना? सेवन परसेंट ये अपने रिसर्च और डेवलपमेंट पर खर्चा करते हैं। आपको ये बात बहुत अच्छे से देखनी चाहिए। ये जो पॉइंट है ये क्या बताता है कि कंपनी के अंदर जो यहाँ पर अपने आप को इम्प्रूव करने की कितनी क्षमता है वो आपको रिसर्च एंड डेवलपमेंट से पता चलता है। क्योंकि जो कंपनी अपने बिजनेस पर खर्चा करती है, अपने आप पर करती है, वो कंपनी आगे बढ़ने की तैयारी करती है। और जैसे कि हम यहाँ पर कंपनी के कुछ मेगा ऑर्डर्स की बात करें, फाइनेंशियल ईयर 2022 में इनको कितने ऑर्डर मिले थे? 57,570 करोड़ रुपीस के। और यही नहीं दोस्तों, और भी इनको लगातार ऑर्डर मिलते ही आए हैं। तो आप समझ रहे हो ना कि कितना शानदार और आउटस्टैंडिंग इन्वायरमेंट इनके लिए अभी यहाँ पर दिखाई देता है। और जो बिजनेस है काफ़ी क्वालिटी का बिजनेस कंपनी के पास है, जिससे डिफेंस एंड यहाँ पर वेरियस टाइप के डिफेंस से रिलेटेड या यहाँ पर हम एरोस्पेस की बात करें या स्पेस से रिलेटेड बात करें, उन सभी में ये कंपनी बहुत अच्छे से वैल्यू प्रोवाइड कर रही है। और यहाँ पर जैसे भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड ने हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड, जिसे यहाँ पर एच ए एल नाम से जाना जाता है, इनके साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है साइन, इससे इनको फ़ायदा मिलेगा। जो भी यहाँ पर उनके लिए इक्विपमेंट सर्विसेज वगैरह रहेंगे वो ये प्रोवाइड करते रहते हैं। छोटे मोटे जो भी यहाँ पर पार्ट होते देखिए कंपनियों को लगते हैं वो ये बनाकर बेच देते हैं उनको। अभी ऐसा तो नहीं ना कि जो कंपनी यहाँ पर एरोस्पेस के अंदर काम करती हो सभी चीज़ें बनाएगी, दूसरे कंपनियों को भी हायर कर लेते हैं, उनसे उनको अच्छा आउटपुट मिलता है। कंपनी लार्ज कैप की है और यहाँ पर इनका मार्केट कैप देखेंगे तो 97,512 करोड़ का मार्केट कैप है। पी रेशो इसका यहाँ पर 13, का देखने को मिलेगा। और साथ ही सबसे अच्छी बात क्या है तो इसका return on equity and return on capital employed ये दोनों भी बहुत अच्छे वैल्यू पर है। ऐसा नहीं कह सकते यहाँ पर कि हम ये दोनों बहुत ही निगेटिव ट्रेंड में है या जो वैल्यूबल और अच्छे पॉइंट है वो कंपनी में दिखाई दे रहे हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। And company almost debt free है, डिविडेंड मेंटेन है इनका, अच्छा खासा पे आउट करते हैं डिविडेंड का ये। और सबसे अच्छी बात है इस कंपनी के अंदर हमें यहाँ पर बड़े निवेशक का बढ़ता हुआ कॉन्फिडेंस। आप यहाँ पर प्रमोटर की होल्डिंग देख सकते हो 51% है, यानी कि गवर्नमेंट की। और जो एफ I S का स्टेक है वो 17%। मुझे यहाँ पर बताना कि जो 17% का निवेश कर देते हैं एफ I S, उनको क्या पैसा अपना ज़्यादा हुआ है क्या? वो वेस्ट नहीं करना चाहते, उनको पता है यहाँ पर पैसा बन रहा है। और मैं आपको बताता भी हूँ कैसा बना है पैसा। और आप डी I S देख लीजिए, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर, उनके पास आज इस कंपनी के जो स्टेक की बात करें कितना स्टेक है तो 24% का, बहुत बड़ी बात है। और इस कंपनी में दोस्तों सिर्फ और सिर्फ पब्लिक के पास है छः साढ़े छः परसेंट का स्टेक। ये सबसे ज़बरदस्त पॉइंट यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड के अंदर। और ये देख लीजिए इसके पास का कैश 8009 करोड़ का कैश पड़ा हुआ है। और देख लेना यहाँ पर जैसे कि कर्जे के बारे में जो आपको पता होना चाहिए वो मैं बताना चाहूँगा। देख लीजिए शॉर्ट टर्म का एक रुपए का कर्जा नहीं है और ना कोई लॉन्ग टर्म का भी कर्जा नहीं है, यानी सभी चीज़ें पॉजिटिव। और इसका रिजर्व फंड देखिए लगातार बढ़ रहा है। और जो स्टॉक है देखना ये चल रहा है एक सौ तैंतीस रुपये पर। और इसने जो रिटर्न कमा कर दिए बहुत ही आउटस्टैंडिंग लेवल के। आप सभी को लगता होगा कि ये स्टॉक इतना सस्ता कैसे क्या, तो मैं आपको उसके पीछे का भी राज बताता हूँ। चलिए वो भी यहाँ पर हम अंडरस्टैंडिंग करेंगे, वो आपको समझ में आना चाहिए क्या हुआ है क्या नहीं हो रहा है, क्योंकि कंपनियों के अंदर जो भी लोग निवेश करते हैं उनको सभी चीज़ें पता होनी चाहिए। तो मैं आपको शेयर का चार्ट पैटर्न बताने से पहले ये थोड़ा बात बताना चाहूँगा कि इनको जो ऑर्डर मिला है वो भी आपको समझना चाहिए। आप यहाँ पर देख सकते हो कि जो यहाँ पर इनको ऑर्डर मिल रहे हैं वो कितने क्वालिटी वाले हैं। यहाँ पर आपको जो न्यूज़ है उसके बारे में मैं शॉर्ट में बता देता हूँ। Defence PSU Bharat electronic limited bags order worth rupees three thousand two hundred eighty nine crore. और ये न्यूज़ कब की है? अभी की लेटेस्ट अपडेट में आई हुई न्यूज़ है और ऐसी कोई पुरानी न्यूज़ नहीं बता रहा हूँ मैं। This order are in the addition to the 8,900 crore order which are already receive with this Bharat Electronic Limited has in all receive orders of rupees 11,380 crore till now is the financial year 2023 and 2024। तो आप यहाँ पर पढ़ सकते हो, 26 अगस्त 2023 की न्यूज़ है और पूरे डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। और ये जो क्वालिटी है देखिए, बहुत से यहाँ पर सर्विसेज की उसी वजह से इनको ऑर्डर मिला है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि कंपनी ने जो एडजस्टमेंट किया है प्राइस के अंदर, आप यहाँ पर स्प्लिट देख सकते हो, 2017 में इसने स्प्लिट दिया है। बोनस यहाँ पर अनाउंस किया है 2022 के सितंबर महीने में ही, यानी कि अभी सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, और ये अभी का साल 2023 का, यानी कि पिछले साल ही इस कंपनी ने टू इस टू वन पर बोनस यहाँ पर अनाउंस किया था। बोलकर ये सभी जो आपको चार्ट देखने को मिल रहे हैं अभी स्टॉक के, वो एडजस्टेड हुए हुए नज़र आते हैं। यहाँ पर आपको ऐसा लगता भी होगा कि ये जो स्टॉक इतना महंगा जो यहाँ पर इतना बिजनेस कर कर दिखा रहा है तो उसके अंदर इतना वैल्यू होना चाहिए। तो ये इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि इसके अंदर के जो ये जो एडजस्टमेंट है वो आप यहाँ पर देख सकते हो। देखिए सितंबर महीने में ये स्टॉक यहाँ पर जो रिकॉर्डेड के बाद में जो इसका अनाउंसमेंट का रेशो होता है उसके हिसाब से एडजस्ट हो चुका है। तो आई होप दोस्तों आप भारत इलेक्ट्रॉनिक के बारे में समझ रहे हो क्या क्या हो रहा है और कंपनी कितना अच्छा परफॉर्म कर रही है। अभी इसके कुछ फाइनेंशियल के बारे में बात करें तो कंपनी के रिजल्ट ए वन आ रहे हैं। आप इसका रेवेन्यू देख सकते हो 12% से बढ़ा है और नेट प्रॉफिट मार्जिन 30% से बढ़ रहे हैं। पिछले लगातार क्वार्टर जो आप देखेंगे उन सभी में इस कंपनी ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस अपना प्रेजेंट किया। Thank you so much. I hope आप डिटेल्स समझ गए।